Example number 1, write an anti derivative for each of the following function using the method of inspection. Anti derivative का मतलब क्या होता है, हमें इन फंक्शन को इंटीग्रेट करना है। एंटी डेरिवेटिव मतलब डेरिवेटिव का उल्टा, मतलब इंटीग्रेशन, ठीक है। तो हमें इन्हें इंटीग्रेट करना है, लेकिन हम सिंपल इंटीग्रेशन के फॉर्मूले यूज़ नहीं करने वाले, हमें मेथड यूज़ करना है Method of Inspection. ये क्या होता है, ये, ये होता है जो गिवन फंक्शन है वो किसके डिफ्रेंशिएशन से आया होगा, हमें ये फाइंड करना है बस। फिर रिपीट कर रहा हूँ, जो गिवन फंक्शन है हमारे पास, गिवन फंक्शन है ये, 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 वो किसके डिफ्रेंशिएशन से आया होगा, हमें ये फाइंड करना है। तो आप चैप्टर नंबर 5 पढ़ के आ चुके हो, हमें उसमें पता है हमें कि कॉस जो होता है ना वो साइन को डिफ्रेंशिएट करने पे आता है, सबको ये बात पता है। जब हम साइन को डिफ्रेंशिएट करते हैं तो हमें कॉस मिलता है, क्योंकि हमें यही फाइंड करना है किसके डिफ्रेंशिएशन से आया होगा, फाइंड करना है। तो हम ले लेंगे यहाँ पे डी ओवर में डी एक्स किसका, साइन टू एक्स का, क्योंकि हमें पता है साइन टू एक्स को डिफ्रेंशिएट करने पे हमें कॉस जैसा, जैसा कुछ मिलेगा, कॉस टू एक्स नहीं मिलेगा पूरा, कुछ और भी मिल सकता है, लेकिन कॉस टू एक्स जैसा ही कुछ मिलेगा। चेक करें, देखो साइन टू एक्स करो, पहले साइन करो तो कॉस मिलता है, तो कॉस टू एक्स, फिर टू एक्स करेंगे डिफ्रेंशिएशन तो हमें इंटू में टू मिल जाएगा। तो हमें क्या मिला, कॉस टू एक्स इंटू में टू, ठीक। तो यहाँ पे इंटू टू, टू एक्स्ट्रा आ रहा है, तो ये काम करते हैं टू यहाँ पे मल्टीप्लाई में इस साइड आके डिवाइड हो जाएगा। तो मैं इसको लिख सकता हूँ वन बाय टू डी ओवर में d x sine two x is equal to cos two x, एक ही बात है। और मैं इसको लिख सकता हूँ डी ओवर में d x, one by two यहाँ था, इसको अंदर ले आओ, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो one by two sine two x is equal to cos two x. समझ में आ गया? अब कुछ को समझ में नहीं आया होगा मैंने ऐसा क्यों किया, क्या जरूरत थी। जरूरत इसलिए थी क्योंकि क्या लिखा है मैंने, जो गिवन फंक्शन है वो किसके डिफ्रेंशिएशन से आया होगा। जो गिवन फंक्शन है cos two x, cos two x किसके डिफ्रेंशिएशन से आया हुआ है, तो हमारा cos two x one by two sine two x को डिफ्रेंशिएट करने पे आया हुआ है। तो जो ये है हमारे पास one by two sine two x, वो हमारा एंटी डेरिवेटिव हो गया। तो लिख दो, this implies anti derivative of cos two x is equal to क्या है हमारे पास one by two sine two x. ये हमारा आंसर आ गया, ठीक है, ये हमारा आंसर आ गया। मतलब ऐसे बोल सकते हो आप कि कॉस टू एक्स का इंटीग्रेशन क्या होगा हमारे पास one by two sine two x होगा, ठीक है। तो ये हमारा ए पार्ट हो गया। अब बी पार्ट करते हैं, ये वाला, ये तो काफ़ी ईजी है क्योंकि ये हमें साफ साफ दिख रहा है। देखो डी ओवर में डी एक्स लिखा मैंने, three x square, three x square किसको डिफ्रेंशिएट करने पे आएगा, एक्स क्यूब को।
है कि नहीं। अब अगर आप एक्स क्यूब को करोगे डिफ्रेंशिएट तो आपको थ्री एक्स स्क्वायर मिल जाएगा, सिंपल सी बात है। और फोर एक्स क्यूब किसको डिफ्रेंशिएट करने पे मिलेगा हमें, एक्स की पावर फोर को, है कि नहीं। तो प्लस एक्स की पावर फोर, चाहो तो चेक कर लो, चेक करते हैं तो ये क्या मिलेगा हमें, थ्री एक्स स्क्वायर मिलेगा और प्लस फोर एक्स क्यूब मिलेगा। तो हमें मिल गया कि जो हमारा फंक्शन है वो इसके डिफ्रेंशिएशन के लिए आया हुआ है। तो हमें इस डायरेक्ट आंसर मिल गया कि दिस इम्प्लाइज कि जो हमारा anti derivative of, of, uh, three x square plus four x cube is क्या आएगा हमारे पास, ये एक्स की पावर थ्री प्लस एक्स की पावर फोर, ये हमारा आंसर आ गया। ओके, अब थर्ड पार्ट करते हैं। तो लास्ट है हमारा ये कि वन बाय एक्स, जल्दी से बताओ मुझे आप कि वन बाय एक्स किसको डिफ्रेंशिएट करने पे आएगा। तो हमारा one by x d over d x log mod x को डिफ्रेंशिएट करने पे आता है, ठीक है। तो हमें क्या मिलेगा, वन बाय एक्स मिलेगा। तो हमारा anti derivative of one by x क्या आएगा, इज लॉग मोड एक्स। जिन लोगों को सिर्फ आंसर चाहिए था उनके लिए इतना कंप्लीट है, ठीक है। अब जिनके दिमाग में डाउट्स हैं कि मैंने लॉग मोड एक्स ही क्यों लिया, मैंने लॉग एक्स क्यों नहीं लिया, वो लोग आगे देखें, आगे प्रस्थान करें, ठीक है। तो उनके लिए है ये आगे का चीज़। देखो आप, आपके दिमाग में क्या आया होगा कि d by d x log x है कि नहीं, इसे डिफ्रेंशिएट करने पे क्या मिलेगा, बोलोगे भैया वन बाय एक्स मिलेगा, हमें वन बाय एक्स ही चाहिए, बिल्कुल सही बात। लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं कि इसका आंसर बताओ मुझे, d over d x log minus x, तो आप क्या बोलोगे बताओ, इसका आंसर क्या आएगा, लॉग एक्स का वन बाय एक्स होता है तो वन बाय माइनस एक्स मिलेगा, फिर माइनस एक्स को डिफ्रेंशिएट आप तो आपको माइनस वन मिलेगा, तो माइनस वन और, अ, माइनस से माइनस कैंसिल, तो आपको मिलेगा वन बाय एक्स। तो आपको इस केस में भी वन बाय एक्स मिला और इस केस में भी वन बाय एक्स मिला, मतलब ऐसी दो वैल्यूज़ हैं जिन्हें डिफ्रेंशिएट करने पे हमें वन बाय एक्स मिलती है। ओके, अब बात करते हैं आगे की बात करते हैं कि ना लॉग की कुछ प्रॉपर्टीज़ होती हैं। लॉग के अंदर ना आप कभी भी पॉजिटिव वैल्यू ही पुट कर सकते हो। जो डोमेन होता है ना लॉग का, वो होता है पॉजिटिव रियल नंबर, ठीक है। तो आपको क्या करनी है यहाँ पे, जो भी यहाँ पे वैल्यूज़ होगी एक्स की, मतलब ये समझ लो आप, देखो यहाँ पे ऐसे लिख दूँ मैं, एक ब्रैकेट और बना दिया मैंने, लॉग ब्रैकेट के अंदर एक्स, तो ये ब्रैकेट के अंदर ना वैल्यू हमेशा पॉजिटिव होनी चाहिए, हमेशा पॉजिटिव वैल्यू होनी चाहिए। इस ब्रैकेट के अंदर हमेशा वैल्यू जो है ना वो पॉजिटिव होनी चाहिए, तभी हमारा आंसर आएगा, क्योंकि ये लॉग की कंडीशन होती है कि जो डोमेन होता है ना उसमें हमेशा पॉजिटिव वैल्यू ही होता है। बात समझ में आ रही है, इतनी छोटी सी बात है ये। तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि जो ये यहाँ पे एक्स की वैल्यू होगी वो हमेशा ग्रेटर देन ज़ीरो होगी।
तभी तो पॉजिटिव होगी, ग्रेटर देन जीरो होगी तभी पॉजिटिव होगी। और इस केस में बताओ यहाँ पे क्या है, ब्रैकेट के अंदर माइनस एक्स है, तो हमें क्या चाहिए, ब्रैकेट के अंदर पॉजिटिव चाहिए। और पॉजिटिव के लिए क्या होना चाहिए, पॉजिटिव तभी तो होगी जब एक्स की वैल्यू लेस देन जीरो होगी। जब एक्स की वैल्यू लेस देन जीरो होगी मतलब नेगेटिव होगी, और माइनस साइन एक यहाँ पे ऑलरेडी है तो माइनस इंटू नेगेटिव पॉजिटिव हो जाएगा। एग्जाम्पल ले लो, अगर एक्स की वैल्यू माइनस टू है तो माइनस टू इंटू में माइनस यहाँ पे साइन है तो प्लस टू हो जाएगा, है ना। तो ये दो कंडीशन सबको समझ में आती है, है ना। अब देखो आप, क्या मैं इसको इन दोनों की हेल्प से लिख सकता हूँ, d by d x log mod x, है कि नहीं, क्योंकि यहाँ पे एक्स है, यहाँ पे माइनस एक्स है। अब आपके फिर दिमाग में डाउट आ रहा होगा कि ये कैसे हो गया, ये तो समझ में आ गया कि ये कैसे हुआ, ये कैसे हो गया। तो आपको मैं एक बात बता दूं, जो हम पढ़ के आ चुके हैं मोड एक्स के बारे में चैप्टर नंबर फाइव में कई बार, कि जो मोड एक्स होता है हमारा ऐसा होता है, जब भी, भी एक्स की वैल्यू लेस देन जीरो होती है तो हम माइनस एक्स लिखते हैं, और जब भी एक्स की value greater than equal to zero होती है तो हम एक्स लिखते हैं। ये हम पढ़ के आ चुके हैं। तो इस यहाँ पे देखो एक्स की वैल्यू जब ग्रेटर देन जीरो थी, ग्रेटर देन जीरो थी तो हमारा एक्स था, ग्रेटर देन जीरो थी तो हमारा एक्स था। अब आप बोलोगे यहाँ पे ये कहाँ गया इक्वल टू, इक्वल टू हमें लेना नहीं है ना, x not equal to zero, तो हमें इक्वल टू जीरो लेना नहीं है, तो ठीक है, इसको भी भूल जाओ इक्वल टू को। जब भी एक्स ग्रेटर देन जीरो होगा तो हमारा एक्स होगा, ठीक है, एक्स ग्रेटर देन जीरो था तो एक्स था, और जब भी एक्स लेस देन जीरो होगा तो तब हमारा माइनस एक्स होगा। देखो एक्स लेस देन जीरो है तो हमारा माइनस एक्स है, तो ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है पूरी पूरी, इसलिए हम लिख सकते हैं लॉग मोड एक्स, ठीक है। तो ये क्या आएगा हमारे पास, लॉग मोड एक्स का आएगा हमारे पास वन बाय एक्स, जो कि मैंने यहाँ पे लिखा था। तो दिस इंप्लाइज क्या इंप्लाई हो रहा है हमारे यहाँ से, दिस इंप्लाइज जो हमारा anti derivative of one by x जो है इज लॉग मोड एक्स, यहाँ पे भी ये लाइन उतार दो, ठीक है। तो ये हो गया पूरा डिटेल में, और अगर डिटेल में नहीं चाहिए तो ये रहा हमारा आंसर, दोनों अपनी जगह पे सही है। ये मैंने इसलिए बताया ताकि आपका मैथ्स और मजबूत हो, बेसिक और अच्छे से क्लियर हो जाए, ठीक है। और थैंक यू फॉर वॉचिंग। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो आप लाइक एंड सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much.